मेरी ये कविता है जो फौजी भाई के जब फौजी भाई अपना घर छोड़कर सीमा पर जाता है युद्ध लड़ने के लिए उस परिस्ति को बयान करता जह मेरी कविता है फौजी अपनी महभूगा से क्या वादा करता है अपनी मा से अपने पिता से क्या वादा करता है अपने बच्चों से क्या वादा करता है और वो देश के नागरिकों से क्या कहना चाहता है इसी को बया करता या कविता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं ए माई मेरी तू क्यों रोती है तेरा आसू जन्नत के मोती है मत बहने दे इन आसूओं को माँ तू मेरे आखों की दिव्य जोती है तू मेरे आखों की दिव्य जोती है मर भी गया अगर सीमा पे लड़ते लड़ते मेरा हर जनम तेरे ही प्यार वाली गोदी है अपने पिता से क्या वादा करता है उसको देखेंगे इन चंद पंक्तियों में ए बापु मेरे तू क्यों परिशाँ है ए बापु मेरे तू क्यों है रहा है तू ही तो कहता था देख ये धरती मा है तू ही तो कहता था देख ये धरती मा है करदे छली सीना दुस्मनों का करदे छली सीना दुस्मनों का नापाक कदम जो उठता यहां है अब सैनिक अपने बच्चों से क्या वादा करता है इसे मुरिद फरमाईएगा मेरे बच्चों तुम कभी मत रोना मेरे बच्चों तुम कभी मत रोना नीद सताएगी तुम्हें नीद सताएगी तुम्हें पर तुम कभी न सोना नीद सताएगी तुम्हें पर तुम कभी न सोना जब देश हो हमारा मुश्किलों में तुम अपनी जां खुसी-खुसी लुटा देना अब फोजी अपनी महभूबा से यानि अपनी बीबी से क्या वादा करता है इसको चंद तुकड़ों में आपके सामने पस्तुत करते हैं ए मेरी महबद तु रोती क्यों हो आख में समंदर पिरोती क्यों हो मैं कहीं भी रहूं तेरी आहें तेरी पनाहें तेरा एहसास रहता है कुचल डालू दुस्मन का सर दिल में हमेशा यही जजबात रहता है अब आगे जो फोजी है वह अपनी इच्छा देश के नागरिकों के सामने यानि पर्तेक देश्वासी से वह क्या करना चाहता है इन चंद तुकड़ों में पेस करते हैं देश्वासीयों तुम मुझे भूल जाना कोई गम नहीं तुम मुझे पर सरद्धा के फूल न चढ़ाना कोई फिक्र नहीं बचा के रखना मेरी धर्ती मा को दुस्मनों से आखरी इच्छा मेरी यही है तुम सभी से इसी के साथ 25 मा को पती है जय हम जय भारत बंद मातरम कि अ कर दोने के ऩर कि अहींर ही है अजय है तुम मात्यों थोड़ा एंकarla भूल, लूछा लूर